Hello friends, welcome to my channel mobile repair trick. आज की इस video में हम मोबाइल हार्डवेयर ट्रेनिंग का लेसन 203 बना रहे हैं, जिसमें schematic का पार्ट थ्री है। इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि schematic में किसी भी कंपोनेंट की लोकेशन को किस तरह से ढूंढा जाता है। एग्जाम्पल के लिए, जैसे कोई भी कंपोनेंट, जैसे चाहे वो कैपेसिटर हो, रेजिस्टेंस हो, फ्यूज, कॉइल या कोई भी कंपोनेंट है, आपको pcb में उसकी लोकेशन ढूंढना है कि वो कहाँ पर लगा हुआ है। उसे हम Mate Code के थ्रू ढूंढ सकते हैं। और Mate Code से हमें किस तरह से ढूंढना है, किसी भी एक कितना भी छोटे से छोटा कंपोनेंट हो या बड़े से बड़ा कंपोनेंट हो, उसको इजीली आप Mate Code से schematic में फाइंड कर सकते हैं। तो इस video को लास्ट तक जरूर देखिएगा, हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं कि किसी भी कंपोनेंट को आप एक सेकेंड के अंदर कैसे ढूंढ सकते हैं Mate Code से।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे youtube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट video के नोटिफिकेशन के लिए।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने नोकिया के जो ओल्ड मॉडल थे triple one zero, one six double zero और ट्रिपल वन टू, इन मॉडलों का Schematics खोला है। देखिए, आप लोगों के मन में ये डाउट आ सकता है कि मैं इतने पुराने मॉडल से आपको Schematics रीडिंग क्यों बता रहा हूँ। देखिए, जिस तरह से हमें इंग्लिश बोलने के लिए ए बी सी डी आना चाहिए और उसी के साथ में हमें ग्रामर पोर्शन और प्रोनाउंसिएशन बहुत ही अच्छे से आना चाहिए, उसकी वजह से ही हम इंग्लिश प्रॉपरली बोल सकते हैं। वैसे ही जब भी हमें, देखिए, अगर मैं आपको लेटेस्ट हैंडसेट के Schematics के हिसाब से अगर बताऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें उसमें स्किप हो जाएंगी। देखिए, मैं लेटेस्ट फ़ोन के ऊपर भी schematic के ऊपर भी आऊँगा और जितने भी लेटेस्ट जो टूल्स और डोंगल्स हैं schematic के उनके बारे में भी बताऊंगा। लेकिन हमारा सबसे पहले जो फोकस होता है वो जिस भी सब्जेक्ट के ऊपर, मतलब हम जिस भी टॉपिक के ऊपर बात करते हैं या ट्यूटोरियल बनाते हैं या ट्रेनिंग देते हैं, तो हमारी सबसे पहले कोशिश ये होती है कि हम उसे बिल्कुल बेसिक से और ए से जेड तक लेकर के जाते हैं। इस वजह से हम नोकिया के इन बेसिक फ़ोन से आपको schematic से बता रहे हैं ताकि आपका schematic का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो सके कि जितने भी जो अभी आपको, जो लेटेस्ट जो Schematics के टूल आ रहे हैं, जैसे बोर्नियो, रिट्रेक्स, वो शिंजिन और ऐसे जितने भी जेड एक्स डब्ल्यू जितने भी जो आ रहे हैं, तो हमारा जो ये कंसेप्ट है आपका schematic क्लियर करने का, वो इस वजह से है क्योंकि अगर आप इस कंसेप्ट के थ्रू, मतलब इस तरीके से schematic को रीड करना या फॉल्ट फाइंडिंग करना सीखते हैं, तो इन फ्यूचर में इस तरह के जितने भी टूल्स हैं उन टूल से कहीं ज़्यादा बेहतर तरीके से आप फॉल्ट को ट्रेस कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हमें ज़्यादा बात ना करते हुए हम यहाँ पर स्टार्टिंग करते हैं।
देखिए यहाँ पर जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि नोकिया का triple one zero, one six double zero और ट्रिपल वन टू जैसे मॉडल का हमने schematic यहाँ पर आपके सामने ओपन किया है। तो देखिए इसमें सबसे लास्ट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको इसके अंदर Mate Code, ये देखिए इस तरह से Mate Code होता है। Mate Code में जितने भी जो Components होते हैं उन सभी Components की यहाँ पर लोकेशन होती है। देखिए यहाँ पर आपको एक चार्ट देखने को मिलेगा जो अल्फ़ाबेट के हिसाब से यहाँ पर सेट है और इसके बाद में राइट हैंड साइड पर देखिए pcb का फ्रंट और बैक साइड मतलब टॉप और बॉटम दोनों ही फेस यहाँ पर दिखाए गए हैं। तो जो नोकिया के जो मैंने अभी आपको यहाँ पर मॉडल दिखाया वन सिक्स डबल जीरो, उसकी pcb को यहाँ पर फ्रंट और बैक दोनों साइड से दिखाया। अब देखिए लास्ट video में जब हमने आपको बताया था कि अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिकल मतलब जो अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर होता है उससे हम लोकेशन ट्रेस करते हैं। देखिए मैं स्टार्टिंग में आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर हमने अभी एक लाइन डायग्राम इसका ओपन किया, देख सकते हैं आप यहाँ पे जैसे ये हैंड फ्री सॉकेट के लाइन डायग्राम मतलब ट्रैक्स बने हुए हैं। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पर एक कैपेसिटर को जूम करके और उसकी लोकेशन ट्रेस करना आपको बताने वाले हैं। देखिए जैसे ये यहाँ पर हैंड फ्री सॉकेट लगा हुआ है और एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं ये यहाँ पर रेजिस्टेंस लगा हुआ है। यहाँ पर रेजिस्टेंस का नंबर है आर टू डबल जीरो फोर मतलब आर दो हज़ार चार। हमें इस रेजिस्टेंस को pcb पे इसकी लोकेशन देखना है। तो देखिए यहाँ पर आपने इसका नंबर जो देखा हुआ है आर टू ज़ीरो ज़ीरो फोर मतलब आर दो हज़ार चार। अब ये देखिए हम इसे बोर्ड में इसकी लोकेशन कैसे ट्रेस करेंगे। मैं इसे जूम आउट करता हूँ और लास्ट में आते हैं और देखिए आपको यहाँ पर इसमें दो Mate Code देखने को मिलेंगे, एक ये वाला है और देखिए मैं पेज अप करता हूँ ये एक और। इसमें चेंजेस क्या है आप बॉटम में देखेंगे यहाँ पर EU लिखा है, EU for European countries, और उसके बाद में यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड वाले में यूएस लिखा है, यूएस फ्रॉम यूनाइटेड स्टेट्स। तो हम प्रीफर करते हैं यूनाइटेड स्टेट्स को क्योंकि जो यूरोपियन कंट्री की लैंग्वेज होती है वो थोड़ी टफ होती है, इस वजह से हम यूएस में देखेंगे। तो देखिए वहाँ पर हमने देखा था आर टू ज़ीरो ज़ीरो फोर। अब देखिए यहाँ पर हम इसमें आते हैं, थोड़ा सा मैं इसको जूम करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये आर की सीरीज आ गई है और हमने वहाँ पर देखा था रेजिस्टेंस आर टू ज़ीरो ज़ीरो फोर। अब आप इसके सामने देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है आर फाइव। अब देखिए इसमें ढूंढना कितना आसान होता है। देखिए ये हमारे पास यहाँ पर आपके सामने पूरा Mate Code का डायग्राम बना हुआ है। इस डायग्राम में आप देखेंगे यहाँ पर अल्फाबेट है, तो वहां पर हमने इसकी लोकेशन देखी थी आर फाइव। तो यहाँ पर देखिए आर है और ये फाइव की लाइन आ रही है, तो ये R one, R two, R three, R four और आर फाइव यहाँ पर X two seven zero SIM socket के नीचे मैं इसको जूम कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए, थोड़ा सा और जूम करूंगा इसको। देखिए ये देखिए यहाँ पर ये आर है, R one, R two, R three, R four और आर फाइव। ये देखिए आर फाइव। अब हमारा जो रेजिस्टेंस मिलने वाला है वो इस स्क्वायर के अंदर हमें मिलने वाला है। और ये देखिए are to zero zero four मतलब आर दो हज़ार चार। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमें हमारा रेजिस्टेंस मिल गया। अब हम चाहे तो इसे ओरिजिनल जो व्यू होता है pcb का उसमें भी देख सकते हैं। ये देखिए ये हमारा ओरिजिनल व्यू है इसका। अब इसे हम जूम करते हैं। देखिए यहाँ पर जो डायग्राम्स देखने को मिल रहे हैं ये ओसिलोस्कोप के इसके अंदर आपको वेव्स देखने को मिल रही है और ओसिलोस्कोप के ऊपर भी हमें कंप्लीट में वीडियो बनाने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारा आर टू ज़ीरो ज़ीरो फोर जो कि फोर लेग का है। इस तरह से हम किसी भी कंपोनेंट को फाइंड करते हैं। अभी देखिए हम किसी और कंपोनेंट को एक बार और आपको इसमें सर्च करके बताएंगे कि किस तरह से हम कंपोनेंट को सर्च कर सकते हैं। देखिए जैसे ये डायग्राम यहाँ पर एक खुला हुआ है, इसमें हम और किसी अब किसी और अलग सेक्शन से देखते हैं। जैसे कि अभी हमने हैंड फ्री सॉकेट का देखा था जो कि ऑडियो से रिलेटेड था। अभी हम यहाँ पर एक देखेंगे जो बैटरी कनेक्टर है, आप देख सकते हैं बैटरी कनेक्टर में यहाँ पर एक कंपोनेंट लगा हुआ है, हम उसकी लोकेशन को ट्रैक करेंगे। देखिए जैसे यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है और जिसका नंबर है सी टू ज़ीरो ज़ीरो वन। अब इसकी लोकेशन हम mate Code के हिसाब से कैसे देखेंगे। देखिए मैं इसे जूम आउट करता हूँ, पेज डाउन करता हूँ। आप शॉर्ट की यूज़ कर सकते हैं। कीबोर्ड के अंदर जो राइट हैंड साइड पर आपने देखा होगा insert home page delete and जो बटन होता है वहाँ पर पेज डाउन पेज अप का होता है। तो देखिए मैं पेज डाउन करके नीचे आया हूँ और ये हमने देखिए यहाँ पर यूएस वाला खोला है। तो देखिए जो हमारा कैपेसिटर का नंबर था सी टू ज़ीरो ज़ीरो वन, तो सबसे पहले हम इधर mate Code में आएंगे। देखिए मैंने यहाँ पर जूम कर लिया है और कैपेसिटर का नंबर था सी टू ज़ीरो ज़ीरो वन। देखिए ये रहा हमारा सी टू ज़ीरो ज़ीरो वन। उसके सामने mate Code में लोकेशन लिखी हुई है जी टू, तो हमें ये जी टू में मिलने वाला है। यहाँ पर देखिए mate Code है हमारा, जिसको हम थोड़ा जूम करेंगे। ये देखिए हमने इसे जूम किया है और यहाँ पर देखिए अल्फ़ाबेट के हिसाब से ये जी है और ये जी टू है। देखिए आप देख सकते हैं इस जी टू स्क्वायर के अंदर ये हमें C two zero zero one capacitor मिल गया है। अगर ग्राफिकल व्यू में मतलब ओरिजिनल व्यू में आप इसे देखना चाहते हैं तो ये देखिए यहाँ पर हमारा ओरिजिनल इसका फ़ोटो है। ये कंट्रोल प्लस करके मैंने इसे जूम किया है। देखिए कि यहाँ पर हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है। इस तरह से आप किसी भी कैपेसिटर की लोकेशन और उसकी जानकारी को निकाल सकते हैं। उसके अलावा अगर आप इसे एडोब के एक्रोबैट रीडर के अंदर इस pdf फाइल को अगर आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास सर्च करने के लिए भी ऑप्शन होता है। यहाँ पर आप डायरेक्टली भी C two double zero one capacitor को सर्च कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर सर्च किया इसको।
Mate code में भी उसकी लोकेशन आ चुकी है और ये कैपेसिटर देखिए जो हम अल्फ़ाबेट सर्च करते हैं वो हाईलाइट हो जाते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे सर्च किया है तो इतने सारे हाईलाइट इसमें हमारा ये हाईलाइट हो चुका है जो जिसमें जी टू आ रहा है। उसके बाद में आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर भी हाईलाइट हो जाता है। इस तरह से हम किसी भी कैपेसिटर कंपोनेंट आईसी को ट्रेस कर सकते हैं या फिर Mate Code में डायरेक्टली भी आप देख करके इजीली यहाँ से फाइंड कर सकते हैं, लेकिन ये सबसे बेस्ट तरीका होता है Mate Code के थ्रू। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको schematic में किसी भी कंपोनेंट की लोकेशन ट्रैक करना बहुत अच्छे से आ गया होगा। और हमारी देखिए हमेशा ही कोशिश होती है कि हम जो भी वीडियो अपलोड करते हैं उसके अंदर कुछ यूनिक, कुछ अलग हटके नॉलेज जो अभी तक किसी ने यूट्यूब पर शेयर नहीं किया या नहीं बताया, इस तरह का नॉलेज हम हमारे वीडियोस में शेयर करते हैं। और देखिए मैंने सबसे पहले ही schematic का जो पार्ट वन था उसमें ही आपको एक प्रॉमिस किया था कि इसके जैसे ही पूरे 20 पार्ट कंप्लीट हो जाएंगे, schematic से रिलेटेड आपको इन फ्यूचर कभी भी किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, इस बात की गारंटी मैं देता हूँ। ये बात मैंने अपने इस schematic के पहले ही पार्ट में कही थी। और देखिए इस थर्ड पार्ट में मैंने आपको कंपोनेंट को ढूंढना एक इजी वे में बताया। तो schematic रीड करने की स्किल स्टेप बाय स्टेप, वो भी एक एडवांस लेवल पर, ताकि जब भी आपके पास कभी कोई प्रोफेशनल टूल जैसे कि बोर्नियो, जेड एक्स डब्ल्यू, रिट्रैक्स जैसा टूल नहीं भी होगा तो भी आप बहुत अच्छे से अपने फॉल्ट को ट्रेस कर सकते हैं, किसी भी ट्रैक को ढूंढ सकते हैं, या किसी भी कंपोनेंट की किसी आईसी से या सर्किट्स में क्या वैल्यू होती है, क्या कनेक्शंस होते हैं, क्या काम होता है, उसको ट्रैक कर सकते हैं। schematic के आगे आने वाले पार्ट्स में हम आपको step by step, section wise section fault को ट्रैक करना बताने वाले हैं। और जितने भी आपने यूट्यूब के ऊपर जो हार्डवेयर सॉल्यूशन देखे होंगे जिसमें ट्रैक बताया जाता है कि किस ट्रैक में कहाँ से कहाँ कनेक्शंस होता है, और जो हमने आपको फर्स्ट पार्ट में बताया था कि हम इंटरनेट पर जब भी या गूगल पर जब भी कोई फॉल्ट सर्च करते हैं तो वो जितने भी जो फॉल्ट्स आते हैं या ट्रैक्स या लाइन डायग्राम्स जो आते हैं तो उसको किस तरह से डिज़ाइन किया जाता है। इस schematic के 20 पार्ट कंप्लीट होने के बाद आप भी schematic के थ्रू इस तरह के अपने हार्डवेयर सॉल्यूशंस बना सकते हैं और उसे भी आप यूट्यूब पर शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमारे वैल्यूएबल व्यूअर्स के लिए हम यूनिक नॉलेजेबल वीडियो बनाते रहते हैं। Thanks for watching.